नमस्कार, आज एक नए टॉपिक के साथ आप आपके बीच हाजिर हैं और ये टॉपिक आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि किस तरह से आप बहुविकल्पी परीक्षा में आप किस तरह से अच्छा स्कोर करें, कैसे अटेम्प्ट करें बहुविकल्पी प्रश्नों को सटीक तरीके से आप मैक्सिमम स्कोर कैसे कर पाएँ। आपका जो अपकमिंग जो आपका सेमेस्टर एग्ज़ाम है वो आपका ऑब्जेक्टिव होने वाला है और ऑनलाइन होने वाला है, तो इसे किस तरीके से बेहतर तरीके से सॉल्व करें इसके बारे में आप जानेंगे। और हाँ, सबसे अंत में मैं आपको बताऊंगा कि अगर पेपर में आपको कुछ नहीं आ रहा है तो तुक्का, सटीक तुक्का कैसे लगाएं। तो आप बने रहिएगा इस वीडियो में अंत तक, आपको पता चलेगा कि सटीक तुक्का लगाने का सही तरीका क्या है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले तो आप पेपर की कठिनाई का स्तर आपको पता होना चाहिए कि ऑब्जेक्टिव परीक्षा जो अमूमन बनती है वो उसका कठिनाई का स्तर क्या होता है और वो कैसे सेट होता है। जिस तरीके से आपका सिलेबस होता है, जिस तरीके से आपका सिलेबस होता है उसी सेम उसी तरीके से एग्जामिनर के लिए भी जो पेपर सेट करने वाला होता है उसके लिए भी गाइडलाइंस होती हैं। तो उस गाइडलाइन के हिसाब से क्या होता है कि 40 से 50 परसेंट प्रश्न उसको औसत या औसत से कम कठिन बनाए जाते हैं, मतलब बनाने को कहा जाता है। ठीक है, तो 40 से 50 परसेंट प्रश्न ऐसे होते हैं जो एक सामान्य विद्यार्थी सॉल्व कर सकता है बहुत आसान तरीके से, जिसमें बेसिक नॉलेज के आधार पर ही वो वो प्रश्न सॉल्व हो जाते हैं। और 25 से 30 परसेंट प्रश्न ऐसे होते हैं जो थोड़े से कठिन होते हैं, जिन्हें थोड़ा सा एडवांस लेवल का बनाया जाता है, जिन्हें थोड़ा पढ़ने वाला विद्यार्थी जिसने मेहनत किया होता है वो सॉल्व कर पाता है। और जो एक जो जो थोड़ा सा डल स्टूडेंट होता है उससे उस वो वो इन प्रश्नों में अटक जाता है। इसी तरह से अगले जो 15 से 20 परसेंट प्रश्न होते हैं ये एक्स्ट्रा कठिन बनाए जा बनाए जाते हैं, जिन्हें अटेम्प्ट करना करने के लिए आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट की ज़रूरत पड़ती है, ज़्यादा मेहनत और ज़्यादा पढ़ाई और ज़्यादा कंसंट्रेशन की ज़रूरत होती है। तो ये 15 से 20 परसेंट प्रश्न होते हैं। ऐसे ही 2 से 5 परसेंट प्रश्न ऐसे होते हैं जिन्हें सॉल्व कर पाना लगभग असंभव होता है। इसमें क्या होता है कि क्या या तो डेटा गलत होता है या ऑप्शन गलत होते हैं या कुछ भी गलत नहीं होता, प्योरली सही होता है, लेकिन वो वो उस तरह के प्रश्न आपको आपने कभी सॉल्व नहीं किए होते हैं। ये जानबूझ करके 2 से 5 परसेंट प्रश्न ऐसे रखे जाते हैं जिससे कि कोई 100 परसेंट स्कोर न कर पाए। इसी वजह से ऑब्जेक्टिव परीक्षा में 100 परसेंट स्कोर आपने बहुत कम सुना होगा। तो चले देखते हैं आगे चल क्या क्या किस तरह से इन्हें हल करना है, जो कठिनाई वाले प्रश्न इन्हें हल कैसे किस ऑर्डर में करना है। तो सबसे पहले हम जो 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 भी जो प्रश्न हल करेंगे वो करेंगे सबसे कट सबसे आसान प्रश्नों को सबसे पहले करेंगे। जो 40 से 50 परसेंट प्रश्न हैं जो सबसे आसान है उन्हें हमें सबसे पहले अटेम्प्ट करना है और पूरी सटीकता पूरे पूरे कंसंट्रेशन के साथ करना है। इसमें आपको मैक्सिमम स्कोर करना है, इसमें आपको कोई भी क्वेश्चन को गलत नहीं करना है। अक्सर ऐसा होता है सर ये तो बड़ा आसान प्रश्न था, छूट गया, गलत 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 हो गया धोखे से, तो ये हमें नहीं करना है, ये नहीं होने देना है। उसके बाद जो अगले आपके 25 से 30 परसेंट प्रश्न थे जो थोड़े ज़्यादा कठिन थे उन्हें उन्हें अटैम्प्ट करने का प्रयास करना है। और हाँ, लेकिन एक चीज़ याद रखनी है कि एक प्रश्न के लिए जो आपने समय सीमा निर्धारित की है उससे ज़्यादा समय आपको किसी प्रश्न को नहीं देना, चाहे वो आसान हो चाहे कठिन हो। ठीक है, आसान प्रश्नों को जल्दी सॉल्व करके जो बचे हुए प्रश्न कठिन समय वहाँ आप थोड़ा सा ज़्यादा समय दे सकते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं देना है कि आपका अगला प्रश्न उससे छूट जाए। तो मतलब प्रश्नों से आपको लड़ना बिल्कुल भी नहीं है। इसी तरह से इसके बाद आपको जो और जो आपके जो आपके 15 से 20 परसेंट और कठिन प्रश्न थे, उससे भी ज़्यादा कठिनाई लेवल वाले थे, उन पे प्रयास करना है। बस कॉन्सेप्ट ये रखना कि लड़ना किसी प्रश्न से नहीं है, एक एक तय समय सीमा से ज़्यादा समय किसी को भी नहीं देना है। उसके बाद सबसे अंत में, अंत हथियार क्या है, जो प्रश्न छूट जाते हैं, मतलब जिनका आपको हल, मतलब जिनका आपको ऑप्शन नहीं पता होता, सही ऑप्शन नहीं पता होता है और आप किसी तरह से आप कुछ आपके दिमाग में नहीं आ रहा है, तो अंत होता है कैलकुलेटेड तुक्का। आप किस तरह से कैलकुलेटेड तुक्का लगाएँ और जिससे कि आपको मैक्सिमम स्कोर उसमें से भी, उस जो ना आते हुए प्रश्न में से भी आप कुछ प्रश्नों को सही कर पाओ। तो चलते हैं अगली स्लाइड में, देखते हैं कि कैलकुलेटेड तुक्का हम कैसे लगा सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप देखेंगे कि तुक्का लगाएँ किस केस में कितना लगाएँ और किस केस में ना लगाएँ। ये सबसे पहले देखते हैं कि तुक्का, सटीक तुक्का लगेगा कैसे। अगर माइनस मार्किंग है प्रश्न में तो तुक्का तभी लगाएँ जब जब आपको उसके बारे में जो प्रश्न आप तुक्का लगा रहे हैं उसके बारे में आपको कुछ आइडिया है, आपने एक दो ऑप्शंस को एलिमिनेट कर दिया है, तभी आप ऐसे ऐसे प्रश्नों में तुक्का लगाएँ जहां माइनस मार्किंग है। अन्यथा की स्थिति में आप ऐसे प्रश्नों में तुक्का बिल्कुल ना लगाएं, क्योंकि अगर माइनस मार्किंग में आपको कुछ नहीं आता एबीसीडी प्रश्न की, आपने कभी प्रश्न प्रश्न का कॉन्सेप्ट देखा ही नहीं है, सुना ही नहीं है, तो आप उसमें तुक्का बिल्कुल ना लगाएं माइनस मार्किंग की स्थिति में, क्योंकि उससे आपको माइनस मार्किंग होने की ज़्यादा संभावना बनती है। अगर माइनस मार्किंग नहीं है, अगर माइनस मार्किंग नहीं है तो आपको प्रश्न छोड़ना नहीं है, आपको तुक्का जरूर लगाना है, चाहे आपको, चाहे आप उसे एलिमिनेट कर पाओ उसमें से कुछ, या उसमें से कुछ कंक्लूड कर पाओ, या आपने उस प्रश्न को कभी देखा हो या ना देखा हो, तब भी आपको उसमें तुक्का लगाना ही लगाना है। तो अब देखते हैं कि ऐसे ऐसे प्रश्नों में तुक्का कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले क्या जो टेक्निकल प्रश्न क्वेश्चन होते हैं उसमें न्यूमेरिकल पोर्शन रहता है। तो न्यूमेरिकल पोर्शन रहता है तो कभी-कभी क्या उसमें रहता है कि कोई यूनिट पूछ ली जाती है, कोई मतलब कोई ऐसा प्रश्न पूछा जाता है ऐसे उसमें चार विकल्प होते हैं जिसमें आप चार विकल्पों में से तीन विकल्प ऐसे होते हैं जिसमें जो आंसर होता है, आंसर की जो यूनिट होती है, यूनिट को बोलते हैं मात्रक, कोई क्वांटिटी पूछी गई है उसका मात्रक ही गलत लिखा होता है, है ना। जैसे कि फोर्स का मात्रक है, है ना, बल का मात्रक है, जैसे वेलोसिटी का मात्रक है मीटर पर सेकंड, तो वहाँ पता लिखा होगा मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर वाला आप ऑप्शन डायरेक्टली एलिमिनेट कर सकते हो। तो आप अगर ऐसा कोई प्रश्न है तो सबसे पहले यूनिट चेक करिए कि जो, जो भी क्वांटिटी आपसे पूछी गई है, जो भी मात्रा पूछी गई है, उसका मात्रक सही है कि नहीं है। आधे क्वेश्चन, मतलब कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो मात्रक के आधार पर ही आप सॉल्व कर ले जाओगे। दूसरा तरीका क्या है कि आपने अगर कॉन्सेप्ट को पढ़ा है तो आप आसानी से उन चार विकल्पों में से दो विकल्पों को एलिमिनेट कर सकते हो। दो विकल्पों का क्वेश्चन से बहुत दूर दूर तक संबंध नहीं होता। हाँ, दो विकल्पों में आप फंस सकते हो और वहाँ दो में आप तुक्का लगा सकते हो कि कोई किसी एक के साथ जा सकते हो जो आपके, आपके दिमाग में पहले आ रहा हो। और याद रखिएगा कि कभी भी जब कुछ नहीं आ रहा हो या जब थोड़ा बहुत आइडिया हो किसी प्रश्न का, तो दिमाग में जो पहले आइडिया स्ट्राइक करे, जो ऑप्शन आपको पहले सबसे ज़्यादा सही लगे, जो पहली बार आपके दिमाग में आए, उसी के साथ जाना है।
उस ऑप्शन के साथ जाना है या उस आंसर के साथ जाना है जो आपके दिमाग में पहले स्ट्राइक करता है। ऐसे केसेस में जहाँ आप दुविधा में हो, है ना, दुविधा वाली स्थिति में आप कभी भी एक बार जो आपने गोला भर दिया है या एक बार जो पहली बार आपके दिमाग में स्ट्राइक किया है, उसके अलावा जो दूसरा विकल्प है उसके साथ कभी मत जाइएगा। जो आपके दिमाग में पहली बार आइडिया आता है वो सबसे सटीक आइडिया होता है ऐसे केस में जहाँ आप डाउटफुल होते हो, ठीक है। तो दो विकल्पों को एलिमिनेट कर सकते हो आप। अगर आपने कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा भी आप पढ़ेंगे, थोड़ा दिमाग पर जोर देंगे तो आप निकाल दोगे कि यार बी और सी तो बिल्कुल नहीं हो सकता है। हाँ, तो अब बचा है ए और डी। ए और डी में से कोई एक सही होता है, तो यहाँ आप थोड़ा सा अपने दिमाग को जोर देकर और एक सटीक तुक्का लगा सकते हो। उसके बाद क्या है कि आप एक चीज़ और देख सकते हो कि जब जब आप इस तरह से कोई आपको आइडिया नहीं है तो कुछ विकल्प ऐसे होंगे जिसका उस कॉन्सेप्ट से ही कोई लेना देना नहीं होगा। कई केसेस में ऐसा होता है कि विकल्प ऐसा होता है जिससे उसका उस जो प्रश्न है उसके कॉन्सेप्ट से कोई उसका लेने देना नहीं है, तो आप ऐसे विकल्पों को भी एलिमिनेट कर सकते हो। तो ऐसे तो आप बिल्कुल तीन विकल्प हटा सकते हो, एक ही विकल्प सटीक होता है, एक ही विकल्प बिल्कुल सही होता है, तो तीन विकल्प ऐसे होते हैं, इसी को बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड। पहले सबसे पहले आप प्रश्न सॉल्व करते वक्त ये देखिए कि गलत क्या है, सही मत देखिए, गलत कौन कौन सा, ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, तो एक बचेगा वही होगा, ठीक है। इससे क्या होता है कि किसी प्रश्न में ऐसा होता है कि दो विकल्प सही होते हैं लेकिन दो में से एक मोस्ट अप्रोप्रिएट होता है, तो वो आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट के साथ जाना होता है। तो आपने देख लिया अप्रोप्रिएट वाला, तो अप्रोप्रिएट वाले के साथ ही चले गए, और जबकि मोस्ट अप्रोप्रिएट उसके नीचे था, तो आपका प्रश्न गलत हो जाता है। तो आप पहले ये देखिए कौन कौन से प्रश्न नहीं हो सकते या, या कौन सा मोस्ट अप्रोप्रिएट है उसके साथ चले जाइएगा, ठीक है। अब एक ये बिल्कुल प्योर तुक्का है, अगर आपको न्यूमेरिकल वैल्यू दी हुई है, उसमें कोई यूनिट नहीं दी है और आप कोई यूनिट निकाल भी नहीं पा रहे हैं और उसमें आ, कोई एक न्यूमेरिकल है और आपको उस न्यूमेरिकल कोई आइडिया नहीं है, आपने कभी कुछ नहीं किया है, और हाँ ये तभी करें जब आपको माइनस मार्किंग ना हो। तो ऐसे में क्या करें, जितने चार विकल्प के न्यूमेरिकल दिए हैं उन न्यूमेरिकल वैल्यूज़ को जोड़िए और चार से डिवाइड करिए, नहीं उसका औसत निकालिए, और औसत जो, जो भी उसका औसत जिस विकल्प के करीब हो, जिस भी विकल्प के सबसे नियरेस्ट हो, उसी विकल्प के साथ आप चले जाइएगा। ये प्योर तुक्का है, इसमें कोई, कोई, कोई लॉजिक नहीं है, बस यही लॉजिक है कि जो लोग जब, जब आप किसी भी न्यूमेरिकल का आंसर बना रहे होते हो तो उसका जो मतलब जो, जो सटीक आंसर होता है उसी के औसत के आसपास आप मतलब सारे विकल्प तय कर रहे होते हो, तो उससे एक मतलब आपको आइडिया मिल जाता है कि शायद ये प्रश्न ज़्यादा सही हो सकता है। ये मेरा आजमाया हुआ ट्रिक है कि आप चारों ऑप्शंस के औसत निकालिए और जो औसत में के करीब जो सबसे विकल्प हो उसके साथ आप चले जाइएगा। कोई गारंटी नहीं सही होने का, लेकिन हाँ तुक्का ये लग जाता है। अब इसके बाद आपको कोई आइडिया नहीं है और माइनस मार्किंग नहीं है, ये सारी ट्रिक भी फेल हो गई हैं, तो आप फिर आप जो आपका फेवरेट ऑप्शन हो, जो आपका सबसे अच्छा, जो आपको लकी ऑप्शन लगता हो ए बी सी या डी, उसके साथ आप चले जाइएगा। फिर तो आप भगवान भरोसे हो, भगवान का नाम लो और किसी के साथ चले जाओ, तो ये आपके पास अंतिम विकल्प रहता है। हाँ, ये तभी करेंगे, लास्ट के दो विकल्प आप तभी अप्लाई करेंगे जब आपको प्रश्न पत्र में माइनस मार्किंग नहीं है। अगर माइनस मार्किंग है तो आप पहले के दो विकल्प अप्लाई कर सकते हो, लेकिन अगर माइनस मार्किंग नहीं है तो आपको क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है किसी भी हालत में, और आप कुछ भी, कोई भी आप अपना दिमाग लगा करके, अपने कॉमन सेंस को लगा करके प्रश्नों को सॉल्व करिएगा। और ये हमने अपने, अपना अनुभव जो था एग्ज़ाम में अब तक के लाइफ के एग्ज़ाम देने का, उसके आधार पर मैंने आपको ये बताया। आपने हमारे, हमें समय दिया, इतना सुना, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फेसबुक देख रहे हो तो हमारे चैनल को, को पेज को लाइक कर लीजिएगा और हमारे वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में। हाँ, और सब लोगों को तो पहुंचा दो, जो जो इस वीडियो से लाभ ले सकें अपने सभी मित्रों तक इस वीडियो को जरूर पहुंचा दो। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।